हेलो, वाट्स अप गाईज, मैं नेम इस पिन्वत बादू थापा and today in this video we will see how to return multiple elements inside react.render in react in Hindi तो चलिए गाईज, शुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से बहले गाईज, आप सभी को बताना चाहूँगा कि आज मेरा 6th वीडियो ने जा रहा है on react.js tutorial in Hindi in 2020 की उपर और इस playlist का link में नीचे description and comment section में आपको provide करा दूँगा, ठीक है, आज का वीडियो बहुत ही जात important है, क्यों कि अब भी तक हम क्या करते आ रहे, render method के अंदर हम सिर्फ एक element यूज करे, let's say, अब मैं आपको बता तो यह जो previous दिख रहा है, जो कुछ मैंने लिखा यह मैं आप आपको previous वीडियो में बता है था, ठीक है, वो playlist में आपको बता है, उसका link में नीचे description में आपको provide करा दूँगा, जरू चेक कीजिए, फिलाल अब मैं इसको आटा देता हूँ, हमें इसका कोई अभी जोतिनी, इसको भी मैं यहां से as it is रख देता हूँ, document को नीचे लेके आता हूँ, एंड आप लोगो इसको में थोड़ा से जूम कर देता हूँ, ठीक है, हमने सब कुछ समझ ले, एक एक line, एक keyword को हमने समझा, हम क्यों यूज कर रहें, क्यों हमें लिखना पड़ता है, सब कुछ हमने समझा, हमने JSX समझा भी पिछली वीडियो में, अब भी हमे हमें क्या देखना है, हमें यह देखना है, let's say guys मैंने H1 यहां पर लिखा थापा टेकनिकल और एक सेकंड इसको मैंने controller सेव निकिया, and the moment मैं controller सेव करता हूँ, आटोमेटिक रिलोड हो जाता है, मुझे थापा टेकनिकल दिखाई दे रहा, ठीक है, इसको मैं हटाता हूँ, अब भी आप मुझे बताईए कि ठीक है, मैंने थापा टेकनिकल तो लिख दिया, यह जो कॉमा है, इससे यह separate हो रहा है, and मैंने आपको बताया था, what is render method, याद करो याद करो guys, जी हाँ, एकदम perfect, क्या दिखाना है, and then, कॉमा देखी guys, क्या है, कहा दिखाना है, simple, क्या दि दिखाना मुझे सिर्फ अब थापा टेकनिकल नहीं दिखाना है, यह कॉमा separate कर रहा है, ठीक है, दो पार्ट को, यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि मेरोको एक और paragraph टेग यूज करना है, इस तरिके से मैंने लिखा, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, please, like and, ठीक है, spelling mistake और राज जैसे दिखाई देते है, but in actual, they are called jsx in react, यह आपको याद रखना है, बस यह html element मत बोल देना, ठीक है, अब अगर मैं आपको, you know, compile करके दिखाऊ, it's showing field to compile, and the reason वो ऐसा दिखा रहे है, यहाँ क्या बोल रहा है, कि parsing error, ठीक है, basically parsing error दिखाई देर, जहाँ पर adjacent jsx element must be wrapped in an encl closing tag, यह जो adjacent jsx element है, आपको बाता चला है, यह html नहीं है, यह jsx element है, and adjacent मतलब हम एक साथ दो-दो use कर रहे है, तो बोल रहे हैं, अगर आपको multiple jsx elements को use करना है, you must wrapped in an enclosing tag, इसका मतलब इन दोनों को किसी तरीके से कोई भी एक enclosing tag में wrap करो, मतलब किसी एक ऐसे dip के अंदर रखते हो, तो गयास मैं आपको बताना चाहूँगा, जब भी आप render method का use करोगे, it only takes one single element, it only takes one single element का मतलब यह, कि guys, यह h1 एक element है, हम सबको मालू में कि h1 एक element है, तो यह तो 1 हो गया न, render method सिर्फ और सिर्फ एक की single node या single element को मानता है, मतलब उसको चाहिए, but यहाँ पर हम paragraph element बन गया, तो यह दो element हो गया, and render method needs only one, तो अब मैं ऐसा क्या कर साकता हूँ, देखे हैं, आज का वीडियो यही है, सबसे ज़्याद important कि, अगर आपको multiple JSX elements को use करना हो, guys, आप मैं आप HTML elements नहीं बोलूँगा, अब से मैं JSX elements बोलूँगा, क्योंकि मैंने बहुत बता दिय है, कि यह HTML नहीं, यह JSX elements है, तो अगर आपको render method के अंदर multiple JSX elements को use करना है, you have to wrap it inside, कोई भी एक ऐसा div, जिससे render method को लगे हाँ, यह तो एक single element है, and वो बहुत simple है, guys, आपको याद है, हम जब भी काम करते हैं, अपने project पे HTML website करते हैं, समय में एक div tag लेता था, and div tag के अंदर म multiple कुछ भी add कर सकता था, तो simple है, once अगर आप div tag ले लेते हो, तो बात खतम, यह अब क्या है, यह हैला की h1, और यह जो paragraph JSX elements से यह है, तो दो, बट यह अब div element के अंदर है, तो अब यह random method इसको सिर्फ एक मानेगा, and this is it, guys, यही है, आज हमारा main concept, you know, इस वीडियो का की, ए एक random method के अंदर, आप multiple JSX elements को कैसे use कर सकते हो, सिर्फ करता हूं, and boom, आप देख सकते हो, थापा technical, and then, please like and share, अब इसका मलत भी नहीं की सिर्फ दो, अब guys, आप कितना भी use करो, comma, semicolumn देने की कोई जौत नहीं है, simply, आप मैं यहाँ पर लिख देता हूं, जैसे, अभी anchor tag मैं मैं नहीं लूँगा भी समय, let's say, मैं एक और, क्या लूँग, guys, h2 use करता हूं, ठीक है, इस तरी किसे h2 लिखा मैंने, and यहाँ पर इसको कर देता हूं, close, ठीक है, please, इस तरी किसे लिख देता हूं, subscribe भी, please subscribe my channel, and I think spelling again wrong, but कोई नहीं बाट, आप देखोगे, please subscribe my channel, this is the beauty, कि अब आप सिर्फ div के अंदर, यह जो div tag है, उसके अंदर आप इन सब को लिख सकते हो, ठीक है, अब guys, मैं आपको एक और तरीका बताता हूं, अगर आप version, react का, जो आपका version है, अगर वो 16.something कुछ भी हो, ठीक है, जो भी हो, मतलब 16 से उपर होना चाहिए, बस basically इसका मतलब अगर इस से जादा आपका react का version है, अब पूछो के कैसे पाता चलेगा, guys, मैं आपको बता है था, package.json file में आपके सारे version बताएगे, that is react, react.dome, and then we have a react script, and आप देख सकते हो, माइन is 16.13, तो यह कोई tension नहीं मुझे, and obviously आपको भी नहीं होगा, क्योंकि आपने भी मेरे इस क्या कर सकते हो, guys, now, it actually accepts an array of an elements, ठीक है, तो मैं आपको बता तो उसका मलब क्या है, अगर हम normal कुछ भी काम करते थे, suppose, जैसे मैं const, एक simple अगर मैं array बनाता हूँ, इस तरीके से, और उसमें अगर कुछ मुझे add करना हो, I mean, इस array के अगर मुझे elements add करने हो, उसके values add करने हो, तो मैं क्या करता था, जैसे यहाँ पर मैं, suppose, name add कर रहा हूँ, ठीक है, name store कर रहा, विनो, थापा, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, बहादूर, इस तरीके से, कुछ भी, तो basically हमें square brackets के अंदर उसके elements को comma से separate करके, add कर रहे होते हैं, है कि नहीं, simple, अगर आप array में काम करन है, तो यहाँ पर भी same ही करूँगा, एक square bracket, opening, ठीक है, यहाँ पर नीचे आके, एक close कर देता है, एक second, यहाँ पर नहीं, यह deep भी तो नीचे है मुझे, और यह इस तरीकी से, ठीक है, तो guys, आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए लिख भी देया, in react version 16 it's possible for render method to return an array of an elements, ठीक है, अब यह array of an elements को भी return कर सकते है, हाला कि हमने return keyword यूज नहीं किया, अगर हम simply इस तरीकी से भी लिखेंगे, क्योंकि हम functional component देख रहे ना कि class component, ठीक है, आगे हम जरूर देखेंगे वो feature में, अब भी आपको से बितना समझना है कि अगर आप render method आपको क्या बता है था, जब भी आप एक element pass करते हो, तो आपको दूसरे element को add करने से पहले comma देना है, ताकि आप बता सको, नहीं भाई, यह पहला index number and that is 0 में विनोद index number 1 में था, इस तरीकी से थाकि वो comma सा में पता चल रहा है, तो यहाँ पे भी आपको comma देना पड़ेगा semi-column नहीं comma देना है, and इस तरीकी से यहाँ पे भी comma, ठीक है, and this is it, आप देख सकते हो, यहाँ पे कुछ वो लाल कलर का wave हमें दिखाई दे रहा था, वो गया बोच चुग है, and इसको भी मुझे नहीं चीज़, इसको बस दिखाने के लिए था, इसको control as save कर देता हूँ, त ताकि हमें पाता चले कि हाँ यह वही है, and काम कर रहा है, and guys आप देख सकते हैं, to all आए गया, जो just मैंने अभी add किया था, so guys this is it, आज इस वीडियो के लिए तना ही, and I really hope आपको वीडियो बहुत पसंदा होगा, जहां हमने देखा कि दो तरीके, कि अगर आपको multiple jsx elements को add कर जहां पर आप array of and elements को return भी करा सकते हो, ठीके, so this is it guys, आज इस वीडियो के लिए तना ही, and I really hope आपको वीडियो पसंदा होगा, मैं बताना चाहूंगा guys, मैं daily ऐसे awesome वीडियो करता रहता हूं, तो अब भी तक अगर आपने मेरे चैनल था पर टेक्निकल को subscribe नहीं किया, तो guys please subscribe कर लिजेगा, and right side में create color का bell icon एक घंटी दिखाई देगा, hit कीजे, click कीजे, ताकि आप daily ऐसे awesome वीडियो को मिसना आगरे, and कुछ भी doubt हो तो बे figure हो के नीचे comment कीजे, मैं अपकी जरूर help करूंगा, so till then guys, thank you so much, take care.